इस क्वेश्चन में कह रहा है हमें सिंप्लीफाई करना है इस वैल्यू को, तो इस क्वेश्चन को लिख लेते हैं। अगर आपने इससे पहले के क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उनको ज़रूर देख लें। उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, या आप मेरी साइट www.elearnmaths.in पे जाएं, सिंपली क्लास क्लिक करें, बुक क्लिक करें और ड्रॉप डाउन के थ्रू किसी भी चैप्टर की एक्सरसाइज का प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो क्वेश्चन है हमारा फाइव एक्स माइनस थ्री की मल्टीप्लाई एक्स प्लस फोर में minus two x plus five की मल्टीप्लाई थ्री एक्स माइनस फोर में। अब हम क्या करते थे इस क्वेश्चन के ये दो पार्ट्स हो गए, अभी तक हम ये एक पार्ट सॉल्व करते हुए आ रहे थे, अब ऐसे ऐसे दो पार्ट्स हैं, राइट। तो इनको हम क्या करेंगे, एक एक मिडल ब्रैकेट में रख लेंगे, जिससे कि हमारे को इस क्वेश्चन को सॉल्व करना इजी हो जाए। क्यों? क्योंकि देखिए ये बीच में माइनस साइन है, जब हम मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व करेंगे और जब ब्रैकेट खोलेंगे तो साइन चेंज हो जाएंगे। कैसे, देखिए अब देख लेते हैं। अब हमें पता है इस फाइव एक्स की मल्टीप्लाई इस पूरे ब्रैकेट में करते थे, तो फाइव एक्स की मल्टीप्लाई एक्स प्लस फोर में और माइनस थ्री की मल्टीप्लाई एक्स प्लस फोर में, ब्रैकेट क्लोज्ड, माइनस साइन ये वाला, राइट। अब ब्रैकेट लगा दिया। अब टू एक्स की मल्टीप्लाई इस पूरे ब्रैकेट में, तो टू एक्स की मल्टीप्लाई थ्री एक्स माइनस फोर में और प्लस फाइव की मल्टीप्लाई थ्री एक्स माइनस फोर में, ब्रैकेट क्लोज्ड। तो अब क्या आ जाएगा, अब फाइव एक्स की मल्टीप्लाई एक्स में, तो फाइव एक्स की मल्टीप्लाई एक्स में, इसी तरीके से फाइव एक्स की मल्टीप्लाई फोर में, प्लस का फोर लिखें या फोर लिखें बात एक ही है। अब माइनस थ्री की मल्टीप्लाई एक्स में, फिर माइनस थ्री की मल्टीप्लाई फोर में, तो माइनस थ्री की मल्टीप्लाई एक्स में एंड माइनस थ्री की मल्टीप्लाई फोर में, middle bracket close, minus sign ये वाला। अब मिडिल ब्रैकेट, अब देखिए टू एक्स की मल्टीप्लाई थ्री एक्स में, फिर टू एक्स की मल्टीप्लाई माइनस फोर में, तो टू एक्स की मल्टीप्लाई थ्री एक्स में प्लस टू एक्स की मल्टीप्लाई माइनस फोर में। इसी तरीके से प्लस फाइव की मल्टीप्लाई थ्री एक्स में और प्लस फाइव की मल्टीप्लाई माइनस फोर में, प्लस फाइव की मल्टीप्लाई थ्री एक्स में और प्लस फाइव की मल्टीप्लाई माइनस फोर में, ब्रैकेट क्लोज्ड। अब देखिए ये वाले ब्रैकेट्स ओपन कर लेते हैं सारे। Five x into x constant five ही है तो फाइव लिख दिया, और x into x powers multiply में ऐड हो जाती है, तो वन प्लस वन is to, तो टू आ गया। अब plus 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 five four ज़ा ट्वेंटी एक्स, प्लस का twenty x, minus plus minus three into x is three x, Minus plus minus three four ज़ा twelve, bracket closed, minus sign, bracket open. अब टू थ्री ज़ा सिक्स और x into x is x square, तो सिक्स एक्स स्क्वायर। अब plus minus minus two four ज़ा एट एक्स, तो माइनस का एट एक्स। इसी तरीके से plus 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 five three ज़ा fifteen x plus fifteen x और plus minus minus five four ज़ा ट्वेंटी, तो माइनस का ट्वेंटी, ब्रैकेट क्लोज्ड। अब जो x वाली टर्म्स हैं यहाँ पे भी दो हैं और यहाँ पे भी दो हैं, और इसको सॉल्व कर लेते हैं। Five x square as it is. अब एक वैल्यू प्लस की एक वैल्यू माइनस की है, सेम वेरिएबल वाली वैल्यूज, तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो गई, साइन बड़ी वाली वैल्यू का लग गया माइनस ट्वेल्व। अब ये वाला minus sign as it is, bracket, अब six x square as it is. अब ये वैल्यू माइनस की है, ये वैल्यू प्लस की है, तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो गई, साइन बड़ी वाली वैल्यू का लग गया माइनस ट्वेंटी। अब ब्रैकेट ओपन कर देते हैं ये सारे, तो देखिए five x square plus seventeen x minus twelve as it is आ जाएंगे साइन, क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्लस साइन है। अब यहाँ पे माइनस साइन है तो इन सब के साइन चेंज कर देंगे, तो सिक्स एक्स स्क्वायर का माइनस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे प्लस का साइन है, और यहाँ पे सेवन एक्स का प्लस का साइन है तो माइनस का हो जाएगा, और ट्वेंटी प्लस का हो जाएगा। अब सेम वेरिएबल वाली वैल्यूज़ एक साथ लिख लेंगे, तो ये आ गई five x square minus six x square, x square वाली टर्म्स एक साथ लिख ली, seventeen x minus seven x, x वाली टर्म्स एक साथ लिख ली, minus twelve plus twenty, constant values एक साथ लिख ली। अब देखिए, अब एक वैल्यू प्लस की एक वैल्यू माइनस की है, आपस में सब्ट्रैक्ट हो गई, साइन माइनस का लग गया, बड़ी वाली वैल्यू का लग गया। यहाँ पे भी एक वैल्यू प्लस एक वैल्यू माइनस की है, आपस में सब्ट्रैक्ट हो गई, साइन बड़ी वाली वैल्यू का लग गया। इसी तरीके से यहाँ पे भी माइनस और एक वैल्यू प्लस की है, तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो गई, साइन बड़ी वाली वैल्यू का लग गया। तो आंसर आ गया minus x square plus ten x plus eight is the answer. Let's do next question now.